आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं H B W versus A S W, Hobart Hurricanes women's versus Adelaide Striker women's, Australia women's T twenty Big Bash League का ये मैच नंबर पचपन है। यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि ये जो है एक लास्ट लीग मैच है हर्बर्ट हरिकेन्स के लिए और एडिलेड स्ट्राइकर वोमेंस के लिए। इसके बाद जो है इन दोनों ही टीम का कोई भी लीग मैच नहीं है और यहाँ पर एडिलेड स्ट्राइकर की जो टीम है ना वो ऑलरेडी जो है सेमीफाइनल के लिए जो है क्वालिफाई कर गई है। तो ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा कि भाई ये टीम जो है काफ़ी अच्छी है, जबकि हर्बर्ट हरिकेन्स को ये मैच जो है जीतना काफ़ी ज़रूरी है, इनके लिए do die की सिचुएशन है। वीडियो में आपको आगे बताऊंगा सभी कुछ, वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को सबसे पहले तो भाई मेरे लाइक करके यार स्टार्ट करिए, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी, तो वीडियो को ज़रूर से लाइक किया करें। अब डायरेक्टली मैच के बारे में बात करते हैं। Hobart Hurricanes versus Adelaide Striker, match number 55 women's Big Bash League का Sydney Cricket Ground जो है सिडनी के वेन्यू पे होगा। सुबह में चार बज के चालीस मिनट पे जो है मैच स्टार्ट होगा। टाइमिंग का स्पेशल ध्यान रखिएगा कि चार बज के चालीस मिनट पे जो है मैच स्टार्ट हो रहा है। चार बजे के आसपास इसका जो है आपको बता दूं लाइनअप आ जाएगा, तो चार बजे के आसपास आप अलार्म लगा लीजिएगा। अगर आप जो है थोड़ा लेट उठना चाहते हैं तो चार बीस उसका अलार्म आप लगा सकते हैं। यहाँ की अगर मैं पिच रिपोर्ट की बात करूँ, यहाँ की पिच रिपोर्ट पे मैं आपको बताऊँ कि बैट उतनी अच्छी देखने के लिए हमें नहीं मिली है, रन जो है काफ़ी कम बने हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे लास्ट के पाँच मैच में चौबीस, यहाँ पर छप्पन विकेट टोटल गिरे हैं। छप्पन में से चौबीस विकेट जो है फास्ट बॉलर्स ने लिए हैं और बत्तीस विकेट जो है स्पिनर ने लिए हैं। यानी कि यहाँ पर स्पिनर्स को जो है अच्छा सपोर्ट मिलता है, थोड़े से ज़्यादा विकेट्स लेके जाते हैं। लेकिन अगर आप देखोगे पाँच मैचेस में छप्पन विकेट गिरे हैं तो हर मैच में लगभग जो है ग्यारह विकेट आपको यहाँ पर गिरते हुए दिखाई देंगे। एवरेज स्कोर मात्र एक सौ उन्नीस रन है लास्ट फाइव मैचेस के हिसाब से, तो इससे भी आपको आइडिया लगेगा कि यहाँ पर रन जो है काफ़ी कम बनते हैं। इस वेन्यू स्टैट्स की बात की जाए, टोटल ग्यारह मैचेस इस वेन्यू पे हुए हैं। वोमेन्स टी ट्वेंटी डोमेस्टिक तीन बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, सात बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर एक सौ बत्तीस रन है ग्यारह मैचेस के हिसाब से, एक सौ बहत्तर रन हाईएस्ट है और लोवेस्ट रन अंठानवे रन है। यहाँ पर देख सकते हो कि ग्यारह मैचेस में आठ बार जो है एक सौ पचास रन से नीचे का स्कोर बना है, दो बार एक सौ पचास से एक सौ सत्तर रन के बीच में स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में एक बार स्कोर बना है। वेन्यू पर जो लास्ट मैच खेला गया था ना, इस सीजन अभी तक दो मैचेस हुए हैं। जो लास्ट मैच खेला गया था अट्ठारह November को खेला गया था। यहाँ पर आप देख सकते हो बैट सेकंड करने वाली टीम ने जो है विन किया, रन जो है काफ़ी कम बने थे इस मैच में। उसके पहले वाला भी मैच आप देख सकते हो कि यहाँ भी रन कम बने थे और जो है बैट जो है सेकंड करने वाली टीम ने यहाँ पर विन निकाला था। उसके पहले दो हज़ार अठारह में यहाँ पर मैचेस हुए थे, तो इनकी बात हम नहीं करेंगे। यहाँ पर रिसेंट के जो दो मैचेस हैं ये देख लो आप, नौ विकेट गिरी है और इसमें सात विकेट गिरी है। तो रिसेंट के मैचेस में ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरे हैं, लेकिन रन भी जो है ज़्यादा नहीं बने हैं। अब हम बात करते हैं हेड टू हेड के रिकॉर्ड की। तो हेड टू हेड के रिकॉर्ड में देखोगे टोटल पंद्रह टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, जिसमें सिर्फ चार बार हर्बर्ट हरिकेन्स की टीम ने विन किया है। एडिलेड स्ट्राइकर वोमेन्स की टीम ने ग्यारह मैचेस जो है विन किए हैं। डेफिनेटली यहाँ पर अगर आप देखोगे जो लास्ट मैच था इन दोनों ही टीम के बीच में खेला गया था, यहाँ पर जो है काफ़ी कम ओवर का मैच खेला गया था, 27 November को जो है ये मैच खेला गया था 2022 में, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पर थोड़ा सा मुझे जो है, जी हाँ, तो ये वाला मैच जो था ना ये 27 अक्टूबर को खेला गया था, ब्रिस्बेन के वेन्यू पर खेला गया था। मात्र आठ ओवर का मैच खेला गया था, बारिश की वजह से हर्बर्ट हरिकेन्स की टीम ने जो है मैच विन किया था। तो डेफिनेटली यहाँ पर देख सकते हो कि हर्बर्ट हरिकेन्स की टीम ने रिसेंटली जो है एडिलेड स्ट्राइकर की टीम को हराया है। उसके पहले 2022 में मैचेस हुए हैं जहां पर एक एक मैच दोनों ही टीम ने विन किया है। 2021 में अगर आप देखोगे एक मैच अबेंडेड हुआ है और एक मैच स्ट्राइकर की टीम ने विन किया है। वैसे दोनों ही टीम की अगर मैं रिसेंट फॉर्म की बात करूं, एडिलेड स्ट्राइकर ने टोटल इस सीजन तेरह मैचेस अभी तक खेले हैं, दस मैचेस विन करके पॉइंट्स टेबल में जो है फर्स्ट पोजीशन पे है और ऑलरेडी जो है ये क्वालिफाई जो है कर गई है। बीस पॉइंट है इनके टोटल। हर्बर्ट हरिकेन्स की अगर आप देखोगे नंबर पाँच पोजीशन पे है, तेरह मैचेस खेले हैं, छः मैच जीत करके तेरह पॉइंट इनके साथ में है। इनका एक मैच जो है बारिश के कारण अबॉन्डेड हुआ था, जिसकी वजह से इनको एक जो है पॉइंट यहाँ पर मिला था। बाकी टीम अच्छी है हर्बर्ट हरिकेन्स के भी, और डेफिनेटली अगर ये मैच ये जीतते हैं तो इनके भी पंद्रह पॉइंट हार, पंद्रह पॉइंट जो है हो जाएंगे। और यहाँ पर आपको मैं बताऊँ कि सिडनी थंडर थंडर अगर जो है अपना लास्ट वाला मैच अगर हारती है तो फिर ये टीम जो है क्वालिफाई कर पाएगी, लेकिन इसके जो अभी पॉइंट्स है ना वो पॉइंट्स अभी जो है इसके रन रेट माइनस में है हर्बर्ट हरिकेन्स के, और सिडनी थंडर के जो पॉइंट्स है ना वो प्लस में है। तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर हर्बर्ट हरिकेन्स जो है क्वालिफाई कर पाएगी, यहाँ पर ये लास्ट मैच ही जो है अपना खेल रही है। वैसे हर्बर्ट हरिकेन्स अपने लास्ट के तीनों मैच जो है बैक टू बैक विन करके आ रही है, जबकि एडिलेड स्ट्राइकर अपने लास्ट के चारों मैच जो है बैक टू बैक विन करके आ रही है। लास्ट फाइव मैच दोनों ही टीम के हमने यहाँ पर दे रखे हैं। अब हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले यहाँ पर हम हर्बर्ट हरिकेन्स की प्लेइंग इलेवन देखेंगे। लीजा ली के साथ में इल्विस विलानी आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे ब्रॉनी स्मिथ है, उसके बाद निकोला कैरी है, हीटर ग्राम है, एन स्टैनबर्ग है, रूथ जॉनसन है, मोलनी सतारो है, एमी स्मिथ है, सबीना इस्माइल है और मैसी गिब्सन है। तो ये हर्बर्ट हरिकेन्स वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल में देखोगे निकोला कैरी आपको left handed right arm bat करते हुए मिलेंगी, बाकी आपको मोस्टली राइट हैंडेड बैटर यहाँ पर मिलने वाली हैं। अब हम बात करते हैं एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स की। कैटी मैक के साथ में लॉरा वड्रॉट आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे थालिया मैगराथ हैं, उसके बाद ब्रिज पैटिंसन है, एम पीना है, डी गिब्सन है, अमांडा वेलिंगटन है, जिमा ब्रेस्पी है, मेगन स्कट है, डार्सिया ब्राउन है और ए मुसवांगे हैं। ये एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल इनके भी हमने लिखे हुए हैं। मोस्टली आपको राइट हैंडेड बैटर जो है स्ट्राइकर टीम में मिलेंगी। प्लेयर की रिसेंट फॉर्म की बात करें, लीजा ली बहुत ही अच्छी अच्छी जो है इनिंग्स खेलती हैं। लास्ट मैच में भाई सेंचुरी मार के आ रही हैं, not out गई थी। बाईस रन बिल्लानी ने किए। ब्रॉनी स्मिथ बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस रही है इस सीजन। निकोला कैरी अगर आप देखोगे चौबीस रन प्लस एक विकेट, पच्चीस रन प्लस दो विकेट, इस सत्ताईस रन प्लस एक विकेट, तो अच्छी इनिंग्स खेल रही हैं। सी वी सी भी इनको कर सकते हो। हीटर ग्राम ने तवातोड़ लास्ट मैच में बैटिंग करी थी, पचपन रन किए थे। उसके पहले वाले मैच में तीन विकेट लेकर गई थी।
तो ये जो है परफॉर्मर है जो आपको मैं बता रहा हूँ। सबीना इस्माइल को भी जो है लास्ट मैच में दो विकेट मिला। मैसी गिब्सन को अगर आप देखोगे लास्ट मैच में भाई चार विकेट मिला था। ये लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग डिटेल्स है। हीटर ग्राम ने सिर्फ एक ओवर डाला था, बाकी यहाँ पर चार ओवर सबीना इस्माइल ने किए थे, एम ए स्मिथ ने चार ओवर किए थे, मौली सतारो ने सिर्फ दो ही ओवर डाला था। पावर प्ले में आपको गेंदबाजी और डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिल जाएंगी मौली सतारो। यहाँ से आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कौन सा प्लेयर जो है कब गेंदबाजी करता है। अब हम स्ट्राइकर टीम की बात करें, कैटी मैक बड़ी बड़ी इनिंग्स के लिए जानी जाती है। इकहत्तर रन की इनिंग्स, छियासी रन की इनिंग्स, अड़तालीस रन की इनिंग्स, पैंतालीस रन की देख सकते हो। लास्ट मैच में चौबीस रन किया। बाकी हेड टू हेड के भी हमने रिकॉर्ड दिए हैं तो वो भी आप देखते जाना। लॉरा वॉडरोड जो है नौ पे आउट हुई, लेकिन ये भी जो है कभी कभी बड़ी इनिंग्स खेलती है। थालिया मैकग्राथ अच्छा कर रही हैं, बैट बॉल दोनों से परफॉर्म कर रही हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने हर एक प्लेयर का जो है यहाँ पर पूरा हर एक चीज़ जो है दे रखा है। Recent form, head to head के record, venue record. Last match की बॉलिंग अगर देखी जाए, डार्सिया ब्राउन, डार्सिया ब्राउन ने अभी तक दो ही मैच खेले हैं, दोनों मैच में विकेट इन्होंने निकाला है। हेड टू हेड के छः मैचेस में भाई बारह विकेट हैं और Australia टीम की जो है मेन बॉलर है, डेफिनेटली विकेट्स टेकिंग ऑप्शन है। पावर प्ले में गेंदबाजी करते हुए आपको मिलेंगी। लास्ट मैच में तीन विकेट मिला, अमांडा वेलिंगटन को दो विकेट मिला और डी गिब्सन को दो विकेट मिला। मेगन स्कट को सिर्फ एक ही विकेट मिला। पावर प्ले और डेथ में आपको मेगन स्कट जो है गेंदबाजी करते हुए मिलने वाली हैं। मुसवांगे के जो है लास्ट मैच में ओवर कटे थे, सिर्फ नौ दो ओवर मिले थे और तालिया मैकग्राथ ने भी जो है सिर्फ दो ओवर डाला था। टॉप पिक्स की बात करें, टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सी रहेंगी। Nicola Carey, Heather Graham, Tahlia McGrath, Lisa Lee, Bridge Pattinson, D Gibson, Laura Wolvaardt और इल्विस विलानी। ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग की टीम में। इन प्लेयर को जो है आप अपने टीम में रखिएगा। स्मॉल लीग में अगर आप सीवीसी जा रहे हो ना, Nicola Carey, Heather Graham, Tahlia McGrath, Lisa Lee, ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं स्मॉल लीग की टीम में। आपको इनको जो है सी और वीसी करना चाहिए, मोस्टली लोग इन्हीं को करके लेके आएंगे। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो, Bridge Pattinson, D Gibson, Laura Wolvaardt और इल्विस विलानी, ये टॉप क्लास की परफॉर्मर है और भाई ग्रैंड लीग की टीम में इनको आपको सीवीसी करना चाहिए। यहाँ पर हमने हर्बर्ट हरिकेन्स वुमेन्स की पूरी full score detail, Adelaide striker की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो आप इनकी स्कोर डिटेल भी यहाँ पर देख सकते हैं। और गाइज ये आपका अपना ही टेलीग्राम का चैनल है, टेलीग्राम का चैनल आप जरूर से ज्वाइन करिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो है लिंक डाल रखी है, यहाँ पर आपको टॉस की information, playing eleven, dream eleven team मिल जाती है। अगर देखो टीम मैं जग गया सुबह में भाई चार बज के चालीस मिनट पर मैच है, अगर मैं जग गया तो हंड्रेड परसेंट मैं टीम शेयर करूँगा, अदरवाइज जो है वीडियो टीम हमारी फाइनल रहने वाली है। कोई प्लेयर ना खेले तो उसको जो है चेंज कर लेना, लेकिन टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मैचेस हैं जिनकी अपडेट्स आपको टेलीग्राम पर देखने के लिए मिलती है।
अपनी हम ड्रीम इलेवन की थ्री मेंबर और फोर मेंबर की टीम रेडी कर लेते हैं। लीजा ली, ब्रिज पैटिंसन दोनों अच्छी ऑप्शन है। ग्रैंड लीग की टीम में लीजा ली को जरूर से ड्रॉप करिएगा, बाकी आप ब्रिज पैटिंसन को भी लेके जा सकते हो। मैंने लीजा ली को यहाँ पर प्रेफर किया है। Katie Mack, Elvis Villani, Laura Wolvaardt, इन तीनों को मैं अपनी टीम में लेके जाऊंगा। लास्ट मैच में एम पीना ने ठीक ठाक इनिंग्स खेली थी, ध्यान रखिएगा एम पीना 2020-21 अगर आप बीबीएल उठा के देखोगे तो बहुत ही अच्छी जो है परफॉर्मर थी। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, Tahlia McGrath, Heather Graham, Nicola Carey, D Gibson, ये चारों प्लेयर हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे। ब्रॉनी स्मिथ अपने दिन पे अच्छा करके गाइज आपको दे सकती है, बहुत ही शानदार ऑप्शन है, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। ग्रैंड लीग की टीम में आप ट्राई कर सकते हो। Molly Santoro, Megan Schutt, Amanda Wellington, तो मैंने तीनों को अपनी टीम में यहाँ पर लिया है। बाकी आप डार्सिया ब्राउन के साथ में जा सकते हो या फिर जो है सबीना इस्माइल के साथ में जा सकते हो। सतारनो को जो है आप अपनी टीम से हटा के यहाँ पर जो है सबीना इस्माइल या फिर जो है डार्सिया ब्राउन को रख सकते हो। इवन आप यहाँ पर चाहो तो कैटी मैक और लॉरा वर्डरोट को भी जो है ड्रॉप करके रख सकते हो। सीबीसी की बात करें, नो डाउट यहाँ पर मेरी जो कैप्टन रहने वाली है ना वो रहेंगी यहाँ पर जो है निकोला कैरी, और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूँ तो थालिया मेगराज जो है यहाँ पर मेरी वाइस कैप्टन रहने वाली हैं। सीबीसी भी आपका कॉल रहेगा, मोस्टली लोग इन तीनों में ही लेके आएंगे, थालिया मैग्राथ, हीटर ग्राम और निकोला कैरी। मैंने थोड़ा सा जो है यहाँ पर रिस्क लेकर निकोला कैरी को जो है कैप्टनसी दी है। अगर आप टीम प्रीव्यू देखोगे ना, पांच प्लेयर मैंने हर्बर्ट हरिकेन्स के लिए हैं, छः प्लेयर मैंने इस एडिलेड स्ट्राइकर वुमेन्स के लिए हैं। लीजा ली है हमारी टीम में, इल्विस विलानी है, लॉरा वर्ड्रॉट है, कैटी मैक है, तालिया मैग्राथ है, हीटर ग्राम है, निकोला कैरी है, डी गिब्सन है, मोली सतारो है, मेगन स्कट है और अमांडा वेलिंगटन है। टीम हमारी यहाँ पर कंप्लीट होती है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको जो है इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को आपने लाइक भी कर दिया होगा। चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।